Assalam o Alaikum guys, कैसे हैं आप सब? तो जनाब आज की इस वीडियो में हम आल्टो के हेडलाइट्स के हवाले से कुछ डिस्कस करेंगे। आ, कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशंस जो कि कुछ लोगों को मालूम होगी और कुछ लोगों को मालूम नहीं होगी। आल्टो के हेडलाइट्स के हवाले से जितना मैंने नोट किया है उसमें ये इशू है कि लाइक इसकी लाइट्स काफ़ी डिम है, ठीक है। और डिम के साथ साथ, डिम तो चले अपनी जगह है, लेकिन डिम के साथ साथ इसमें इशू जो है वो ये है कि लाइट्स बहुत नीचे है, ठीक है। बिल्कुल मतलब ऐसे है कि लाइक रोड की मतलब बिल्कुल जो है ना वो करीब करके है, लाइक adjustment की ज़रूरत होती है। तो हुआ ऐसे कि मैं जो है मुझे एक ब्रदर ने पहले भी इंफॉर्मेशन दी थी लेकिन मैं भूल गया था। नहीं हाँ मैं ले गया इसको एडजस्ट करवाने, तो वहाँ पे मुझे ये पता चला कि सुज़ुकी वाले I don't know उनको क्या मसला है, इनको अच्छा ही करते हुए बुरा लगता है या अच्छा ही करना नहीं चाहते, या ये इन्होंने जानबूझ के एक चीज़ छोड़ी हुई है। अच्छा ही इन्होंने ये की हुई है या जो भी किया हुआ है, आ, इन्होंने हेडलाइट्स के साथ एडजस्टेबल मोटर दी हुई है। ये अगर आप देख रहे हैं, ये पूरा जो ये लगा हुआ है अलॉन्ग विद इट्स ग्रिप, ये ये देखें ग्रिप की भी जगह है, सिर्फ यहाँ पे वायर्स लगनी है, ठीक है। इसी तरह दोनों साइड्स पे, ये इस साइड पे भी देखें ये आ, मोटर लगी हुई है। लाइक ये वो मोटर है जो कि जैपनीज़ गाड़ियों में आती हैं, जो कि हेडलाइट को आप अंदर से एडजस्ट करते हैं, ठीक है। वो बटन्स होता है उसको आप ऐसे अप डाउन नंबर्स उसमें डिग्रीज होती हैं, सेवन डिग्रीज तक I think आप उसको अप डाउन कर सकते हैं। तो ये बेसिकली वही मोटर इसमें लगी हुई है, ठीक है। इसमें जो चीज़ नहीं लगी वो अंदर का स्विच है जिससे आप कंट्रोल करते हो उसको, वो स्विच इसमें नहीं लगा हुआ, बाकी इन्होंने इसमें मोटर दी हुई है। तो बेसिकली जितना मुझे समझ आ रहा है, ठीक है, आ, दो रीज़न्स हैं, मोटर दी हुई है लेकिन वायरिंग नहीं हुई और बटन नहीं लगा हुआ। पहले उसका जो मेन जो रीज़न मुझे समझ आता है वो ये है, ठीक है, कि ये जो हेडलाइट्स है चूँकि जापान से इम्पोर्ट हुई हुई है, ठीक है, तो जैपनीज़ उसमें ये बिल्ट इन लगा हुआ होता है, ये मोटर जैपनीज़ हेडलाइट्स में बिल्ट इन लगा हुआ है। तो ये लगा हुआ है तो उन्होंने कहा बस लगा हुआ है, हमने उतार के क्या करना है, तो इन्होंने ये साथ दे दिया, ठीक है। अब सुजुकी वालों को इतना इतनी तौफीक नहीं थी कि ये ग्रिप लगी हुई है, वायर है भाई ले जाओ, जो भी इनके वायर हैं कि उनको बेहतर पता होगा, ज़्यादा से ज़्यादा कितना इनका टाइम लगना था, जब इतना कुछ कर दिया गाड़ी में तो ये भी कर दो। नहीं भाई, इन्होंने ये छोड़ा ताकि ये आप करो, ये आप क्यों करो, ताकि आपकी वारंटी वाइड हो। इन्होंने बहाने पकड़ लेना, अब आप वो वारंटी तो वाइड करनी है इन्होंने आपकी, ठीक है। अब मैं मोटर देखूँ, मैं कहूँगा भाई मेन चीज़ इसमें लगी हुई है, टोटल इसमें पाँच सौ हज़ार का खर्चा है, कर दूँगा मैं, मैं कर दूँगा जनाब, मैं कहूँगा भाई ठीक है, मैं मैंने कर दिया इसमें, आ, मतलब बटन लगा दिए हो, एडजस्टेबल फीचर मेरे पास आ गया। कल को खुदा ना ख्वास्ता वारंटी क्लेम की बात आएगी, सुजुकी सुजुकी वाले कहेंगे चल पुत्र छुट्टी कर, आपने इसकी वारंटी वाइड कर दी है। तो बेसिकली पाकिस्तानी की सोच के लिहाज से अगर देखा जाए तो इन्होंने ये इसलिए छोड़ा हुआ है ताकि हम करें, ठीक है। और वैसे <laughs> अगर रियल सेंस में सोचा जाए तो ये इसलिए दिया है because ये इसके हेडलाइट के साथ ही आई हुई है, ठीक है, ये जापान से आई हुई है। तो एनी how कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको लाइक adjustment का मुझे बहुत इशू था। मैंने फिर इसको मैनुअली करवाया, वो यहाँ से वो पेचकस डाल के I don't know वो जो भी करते, लेकिन उसका वो मज़ा नहीं है। वो कभी लाइट ऊपर, एक ऊपर गई हुई है, एक दूसरी नीचे आई हुई है, लाइक मैनुअली वो मज़ा नहीं आता, ठीक है। जो बंदे के पास अंदर एक, एक फ़ीचर इसमें है तो पर बंदे को अवेल करना चाहिए। लेकिन अगर आप वारंटी के हवाले से लाइक आप कहें ना कि वो भाड़ में जाए वारंटी, मैंने मेरी गाड़ी है, मैंने उसको अपनी तरह से चलाना है, ठीक है। तो फिर आप इसमें क्या करें, आप इसमें ग्रिप्स लगवाएं किसी अच्छे इलेक्ट्रिशियन से। पहली बात लोकल इलेक्ट्रिशियन है जो टेपे घुमा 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 के लाइक किसी प्रोफेशनल बंदे के पास जाएँ, जो कि जैसे इसकी अपनी वायरिंग हुई हुई है उसी तरह की वायरिंग में साफ़ सफाई से इसको आपको करके दे दे, ठीक है। बेसिकली वो करेगा क्या, इसमें वायर लेके जाएंगे, ठीक है, और अंदर वो बटन लगेगा, ठीक है, और ग्रिप्स तो लगी हुई हैं, जो कनेक्शन देना होगा वो इनको बेहतर पता होगा, ठीक है। टोटल जितना मैंने अभी तक सुना थाउजेंड रुपीज़ का ख़र्चा है, including the button. I think four hundred button का है और हंड्रेड टू हंड्रेड आपके कुछ वायर्स के लग जाएंगे और बाकी इलेक्ट्रिशियन आपसे तीन चार सौ चार्ज कर लेगा। सो ये एक ऐसी इन्फॉर्मेशन थी जो कुछ लोगों को मालूम भी थी लेकिन कुछ लोगों को नहीं थी मालूम, तो सोचा मैंने शेयर कर। इलेक्ट्रिकल वारंटी के हवाले से मैं एक आपके साथ बात शेयर करना चाहूँगा सुजुकी एबटाबाद मोटर्स के हवाले से। वो जनाब वो लोग कहते हैं कि इलेक्ट्रिकल वारंटी इस गाड़ी की है ही नहीं, ठीक है। उनसे मैंने पूछा था, मैंने कहा अगर मैं करवाऊँ, ना कहा भाई करवा, इलेक्ट्रिकल वारंटी नहीं है, रिवर्स कैमरा लगवा रहा भाई लगवाओ, इलेक्ट्रिकल वारंटी नहीं है। तो पहली बात इलेक्ट्रिकल वारंटी गाड़ी की है, ये अगर इन्होंने दिया है तो इसकी वारंटी है, ठीक है ना। आ, ये मतलब गाड़ी का मेन कंपोनेंट यही है, यही बीच में ख़राब हो जाए तो फिर बाकी वारंटी को आप अचार डालोगे, सही है। तो इलेक्ट्रिकल वारंटी है। हाँ, आप इस अंदाज़ में काम करवा सको कि कल को आपको क्लेम की ज़रूरत पड़ जाए तो फिर आप कुछ ना कुछ, लेकिन एक बात याद रखें कि क्लेम इनसे लेना बहुत मुश्किल काम है। मैं हर वीडियो में <laughs> मेंशन करता हूँ, करता रहूँगा जब तक मेरे इशू सॉल्व नहीं होगा कि मेरे इस गाड़ी का कंप्रेसर का मसला है, उसमें साउंड है। अप्रैल में मैंने गाड़ी ली थी, मई से जब तीन हज़ार की गाड़ी चली हुई थी तब से ये इश्यूज़ गाड़ी में है और तब से मैं चक्कर लगा रहा हूँ, महीना वेट करें, हफ्ता वेट करें, एंड आज डेट तक वो कंप्रेसर जो है चेंज नहीं हुआ, ठीक है। तो यही कह रहे हैं कंप्रेसर आ रहा है, पहले तो मान नहीं रहे थे, जब उन्होंने माना है फिर अब कंप्रेसर आ रहा है, आ रहा है, पता नहीं कहाँ से आ रहा है, आ रहा है, जा रहा है, जो भी है। तो नहीं आओ, इनसे वारंटी क्लेम करना बहुत मुश्किल काम है। तो अब दो चीज़ें हैं आपके पास है कि या तो ये डिसाइड करें कि आपने वारंटी को प्रेफर करना है या आपने अपनी गाड़ी को प्रेफर करना है। तो anyhow it's up to you, जो भी आपका डिसीजन हो। तो ये थी आज की एक छोटी सी information and see you in the next video. Take care, अल्लाह हाफिज़।